So welcome guys again. आज के इस वीडियो में हम कुछ random mcq देखेंगे, ठीक है। तो ये 16 17 होंगे, आपको कितने हैं लास्ट में इसका आंसर आप comment में ज़रूर बताना। तो अगर आपको कुछ टाइम चाहिए हो किसी आंसर को सोचने के लिए, आप उस टाइम उस वीडियो को थोड़ा पॉज भी कर सकते हो, ठीक है। सो, अ, पहले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। Blood gases sample should be taken in vial. तो ब्लड गैसेस के लिए हम सैंपल किस में लेते हैं, कौन से वाइल में लेते हैं, राइट। सो ए हमारा EDTA में, हेपरिन में, ऑक्सलेट में या सिरिंज के अंदर। तो बेसिकली क्या करते हैं हम, जो हमारा ब्लड के लिए, अ, हमने ब्लड गैसेस के लिए हमें सैंपल लेना है वो हम हेपरिन में लेते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, घुमा फिरा के आ सकता है। हेपरिन में हम कौन कौन सैंपल लेते हैं, तो ब्लड गैसेस या साइटोलॉजी के रिगार्डिंग सैंपल है, अ, साइटोजेनेटिक्स, उसके हम सैंपल, अ, हमारे हेपरिन वाइल में लेते हैं, राइट। कई बार, अ, हेपरिन सिरिंज भी आ सकता है, हेपरिनाइज्ड सिरिंज। तो ऐसी, ऐसी सिरिंज जिसमें कि हेपरिन, अ, एक बार हम फ्लश कर लेते हैं, राइट, तो उस सिरिंज में हम ले सकते हैं, राइट। सेकंड क्वेश्चन हमारा क्या है, H C T test done with sample. तो HCT test हम किस सैंपल से करते हैं। अब यहाँ पे देखो, अगर मैंने HCT बता दिया तो आप क्लियर कट बता सकते हो, बट जिनको पता ही नहीं HCT क्या है उनके लिए एक प्रॉब्लम हो सकती है यहाँ पे, राइट। तो HCT क्या है, हेमेटोक्रिट टेस्ट जिसे कहते हैं, राइट। तो इनमें से किस सैंपल में करते हैं हम हेमेटोक्रिट। हेमेटोक्रिट यानी इसका दूसरा नाम है हमारा ESR। सो बेसिकली हम करते हैं EDTA sample के थ्रू। तो ऐसे ही कई बार कुछ नाम होते हैं, अगर हमको ना पता हो तो इजी से इजी क्वेश्चन हमसे मिस हो सकते हैं, राइट। ना थर्ड क्वेश्चन क्या है हमारा, which culture media is used for growth of fungi. तो इनमें से कौन सा कल्चर मीडिया जो कि फंगस की ग्रोथ के लिए इंपॉर्टेंट होता है, ब्लड अगार, SDA, TCBS या germ tube test. So germ tube test हम, अ, कैंडिडा के लिए एक टेस्ट करते हैं, ठीक है, कैंडिडा के लिए इंपॉर्टेंट टेस्ट होता है। बट यहाँ पूछा कल्चर मीडिया कौन सा है फंगस के लिए, तो फंगी के लिए जो होता है सब डेक्सट्रोज अगार, SDA जिसको हम कहते हैं, राइट। देन फोर्थ क्वेश्चन हमारा क्या है, in which phase of growth of bacteria is almost zero. So इनमें से कौन सी फेस हो जिसमें बैक्टीरिया की जो ग्रोथ है वो ऑलमोस्ट जीरो के, अ, या नेग्लिजिबल होती है, lag phase, log phase, stationary phase या डिक्लाइन फेज। तो कौन से फेस में जीरो होती है? बेसिकली क्या होता है, जो स्टेशनरी फेस होता है उसमें ना तो, अ, हमारा फूड वगैरह कुछ बचा होता है, तो यानी ग्रोथ भी नहीं होती है इतनी, क्योंकि फूड है ही नहीं, फूड से ही तो जो खाना खुना को उससे तो ग्रोथ करेंगे ना, तो ये ऑलमोस्ट जीरो जाती है, इसीलिए बैक्टीरिया ग्रोथ भी नहीं हो पाती, ठीक है। बट डिक्लाइन फेज में क्या होती है, ग्रोथ तो होती नहीं है और डिग्रेडेड जरूर हो जाता है, क्योंकि जितना भी बैक्टीरिया ने एक्सक्रीट किया है, ठीक है, अ, जो भी टॉक्सिन रिलीज हुए हैं उसकी वजह से डिक्लाइन फेज स्टार्ट हो जाता है, यानी कि बैक्टीरिया की डेथ होनी स्टार्ट हो जाती है, राइट।
Then next question हमारा क्या है, VDRL test is done for. तो VDRL test है वो किसके रिगार्डिंग करते हैं हम? A typhoid, B HIV, C hepatitis या डी सिफिलिस। सो सिफिलिस का राइट आंसर है, सिफिलिस के रिगार्डिंग हम VDRL test करते हैं। सिक्स्थ क्वेश्चन क्या है हमारा, which of the WBC release histamine heparin, में से कौन से WBC जो हिस्टामिन और हेपरिन रिलीज करते हैं? प्लेटलेट, बेजोफिल, इओसिनोफिल और स्मॉल लिम्फोसाइट। सो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? बेजोफिल है जो कि हमारा हिस्टामिन और हेपरिन रिलीज करते हैं। बेजोफिल बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सेवंथ क्वेश्चन हमारा क्या है, which of the following is not a RBC diluting fluid. तो आरबीसी हम मैनुअल मेथड जब करते हैं तो उसमें डायल्यूटिंग फ्लूइड यूज करते हैं, राइट। तो इनमें से पूछा है कौन सा डायल्यूटिंग फ्लूइड नहीं है रिगार्डिंग आरबीसी। तो डेसी है, टॉइजन है, टर्क्स है या नॉर्मल सलाइन है। तो टर्क्स जो कि हमारा डब्ल्यूबीसी के रिगार्डिंग यूज होता है, राइट। डब्ल्यूबीसी की जब हम मैनुअल डायल्यूटिंग करते हैं तो वहां पर टर्क्स फ्लूइड यूज होता है। एट्थ क्वेश्चन, एट्थ क्वेश्चन क्या है, H B A one C is also called as. तो H B A one C एक टेस्ट होता है जिसको हम बोलते हैं थ्री मंथ की शुगर वाली चलती है इस पेशेंट की। तो इसका दूसरा नाम क्या है? Glucose memory test, glucose previous test, anti glucose test या फिर ग्लूकोज टॉलरेंस टेस्ट। तो अगर नाम देखो मेमोरी टेस्ट कि पिछले तीन महीने की शुगर हमको बताता है, तो एक तरह की मेमोरी रिकॉर्ड करके रखता है इसका, इसलिए इसका दूसरा नाम क्या है? Glucose memory test, right. Ninth question क्या है, study of fungus is called. तो फंगस की स्टडी को क्या कहते हैं? फंगोलॉजी, माइकोबैक्टीरियोलॉजी, माइकोलॉजी या माइसिस। तो स्टडी ऑफ फंगस क्या कहते हैं? माइकोलॉजी। बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ फंगोलॉजी में भी कोई टिक कर सकता है, बट माइकोलॉजी इसका राइट आंसर है। टेंथ क्वेश्चन क्या है हमारा, extra chromosomal genetic material is seen in. तो जो क्रोमोसोम हमारा किसके अंदर होता है? न्यूक्लियस के अंदर, बट एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल उसके अलावा कहाँ कहाँ हमको देखने को मिल सकता है जेनेटिक मटेरियल हमारा? तो ए है ऑप्शन इसका क्रोमोसोम में, बी राइबोसोम में, सी प्लास्टिड में, प्लाज्मिड में सॉरी, या डी मीजोसोम में। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? प्लाज्मिड। प्लाज्मिड सेल के अंदर ही होता है कुछ ऐसा सा स्ट्रक्चर, राइट। तो उसमें अपने को एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल मटेरियल देखने को मिलता है। Eleventh question, fetal haemoglobin is. तो फीटल हेमोग्लोबिन कौन सा है इसमें से? H B F, A one C, A one या ए टू। ए वन सी तो हट ही जाएगा, ठीक है। तो एच बी एफ फीटल का होता है और A one A two adults में होते हैं, राइट। बच्चे में भी होते हैं, बट उनकी क्या होती है, तीनों अडल्ट्स में भी होते हैं और तीनों ही बच्चे में भी होते हैं। बट मेन है कि जो परसेंटेज होती है वो चेंज होती है। जैसे कि बच्चे में एच बी एफ बहुत ज़्यादा होगा और जो अडल्ट होंगे उसमें एच बी एफ कम होगा, ए वन ज़्यादा होगा, राइट।
देन सेकंड हमारा ट्वेल्थ हमारा क्वेश्चन है blood group antisera of anti A is dash in colour. तो जो हमारा ब्लड ग्रुप होते हैं तीन तरह के हमारे जो एंटीसीरा होते हैं, ए के लिए, बी के लिए या R H positive negative regarding. तो उसमें ए के लिए पूछा उसका कलर कैसा होता है, येलो, ब्लू, ट्रांसपेरेंट या ग्रे। तो ट्रैपेन ब्लू के कारण उसका कलर क्या होता है, ब्लू। और जो हमारा बी का सीरा होता है वो येलो होता है और डी का ट्रांसपेरेंट होता है। ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि ब्लू कलर का एंटीसीरा किसका होता है, तो वो एंटी ए का होता है, राइट। थर्टींथ क्वेश्चन क्या है, fresh frozen plasma is stored for. जो हमारा फ्रेश फ्रोजन प्लाज्मा होता है उसको हम कब तक स्टोर कर सकते हैं? सो ऑप्शन ए है सिक्स मंथ के लिए, वन ईयर के लिए, तीस दिनों के लिए, पाँच ईयर के लिए। तो मेनली हम उसको वन ईयर तक स्टोर कर सकते हैं। वन ईयर तक किसी पेशेंट को चाहिए होगा तो फ्रेश फ्रोजन प्लाज्मा दे सकते हैं। कौन कौन से इसमें इंपॉर्टेंट फैक्टर होंगे? तो इसमें हमारा सेवन होगा, वॉलबिन फैक्टर होगा और एट होगा। तो ये हमारे सॉरी एट मेन इंपॉर्टेंट होता है इसमें, ठीक है। एट जो होता है फैक्टर एट या नाइन, ये इंपॉर्टेंट फ्रेश फ्रोजन प्लाज्मा में देखने को मिलते हैं, राइट। एक होता है वॉन विलिब्रांड फैक्टर, वो भी इंपॉर्टेंट होता है इसमें फ्रेश फ्रोजन प्लाज्मा में। Then normal range of reticulocyte, तो फोर्टीन क्वेश्चन है कि नॉर्मल रेंज क्या होती है रेटिकुलोसाइट्स की। फर्स्ट ऑफ रेटिकुलोसाइट है क्या चीज़, आरबीसी की प्रीमेच्योर स्टेज को हम रेटिकुलोसाइट्स कहते हैं, ठीक है। तो ए इसका two to four percent, four to six percent, C option है zero point two to zero point four percent या zero point two to two percent. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, राइट आंसर है उसका डी, जीरो पॉइंट टू से लेकर टू परसेंट तक हमारा रेटिकुलोसाइट होता है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, fifteen, CLED, CLED media is mainly use for. तो क्लेड की फुल फॉर्म क्या आती है वैसे, cysteine lysine electrolyte deficient medium, ठीक है, ये इसकी फुल फॉर्म होती है। अ, अभी किसके लिए यूज होता है, ए ऑप्शन है स्टूल कल्चर के लिए, ब्लड कल्चर के लिए, सीएसएफ कल्चर के लिए या यूरिन कल्चर के लिए। तो किसके रिगार्डिंग यूज होता है हमारा क्लेड मीडिया? क्लेड हमारा यूज होता है यूरिन कल्चर के, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये हमारा स्पेशल मीडिया है, ठीक है। इसमें भी हम एल एफ या एन एल एफ दो तरीके से हम कॉलोनी देख लेते हैं, ठीक है, कि बैक्टीरिया कॉलोनी एल एफ में है या एन एल एफ में है, राइट। और सिट्रो एंटीरो इकोलाई ये हम सबको यूरिन कल्चर में देखने को मिलते हैं। क्लेड मीडिया इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ध्यान रखना। जैसे कि एल एफ एन एल एफ हम मैकोंकी के में देख पाते हैं, वैसे क्लेड में भी हम एन एल एफ और एन एल एफ देख पाते हैं, राइट। ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। देन सिक्स सिक्सटीन क्वेश्चन क्या है हमारा, लाइफ स्पैन ऑफ आरबीसी। तो आरबीसी की लाइफ स्पैन कितनी होती है, वन मंथ की होती है, थ्री टू फोर मंथ होती है, थ्री टू फोर डेज होती है, हंड्रेड डेज होती है। तो जो हमारी आरबीसी की लाइफ स्पैन होती है वो होती है थ्री टू फोर मंथ, या sorry three to four month, B option इसका राइट है। और इसी को हम कह सकते हैं वन ट्वेंटी डेज, ठीक है।
तो देखो यहाँ पे कई बार क्वेश्चन जनरली बुक में 120 डेज लिखा होता है और यहाँ दिखे नहीं कि 120 डेज कहाँ है, तो 100 डेज में बंदा क्लिक करके आ जाए कि ये ठीक है, बट ऐसा नहीं, थोड़ा सा लॉजिकल माइंडसेट से भी सोचना पड़ता है कई बार आंसर के लिए। तो ये हमारे थे कितने 16 क्वेश्चन डिफरेंट डिफरेंट, है ना, जिसमें कि हमने डिस्कस किया हर एक चीज़।